जय श्री कृष्ण। आज बनाएँगे Bina lahsun pyaj ki gravy, जिससे आप कई सब्जियाँ बना सकती हैं। मटर पनीर, शाही पनीर, आलू की सब्जी, किसी भी सब्जी में ये यूज़ कर सकते हैं। इसे एक बार बनाकर फ्रिज में रख दीजिए और कई दिनों तक इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एक कढ़ाई में तेल गर्म करेंगे, उसमें डालेंगे शाही जीरा, तेज पत्ता, तीन से चार लौंग, काली मिर्च, थोड़ी सी जावित्री, एक फूल लिया है जावित्री का, दालचीनी, एक चक्रफूल, चार से पाँच छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची। अब इन सबको हम फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद इसमें डालेंगे हींग, आधा चम्मच हींग ली है, कसूरी मेथी, इन्हें भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। फिर इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर। टमाटर का छिलका निकाल लिया है, ये एक किलो टमाटर लिए हैं। अब इसमें डालेंगे काजू और खसखस, इसे पोस्ता दाना ही बोलते हैं। दो बड़े चम्मच पोस्ता दाना और पंद्रह से बीस काजू को रात भर भिगा कर ले लिया है। थोड़ी सी हरी धनिया और ये रात भर भीगी हुई कश्मीरी लाल मिर्च, इसे भी डाल देंगे। पाँच से छः कश्मीरी लाल मिर्च हैं, दो हरी मिर्ची और थोड़ा सा नमक। इन सबको डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढक देंगे। इसे गलने तक पकाना है जब तक टमाटर गल ना जाए। बीच में इसे एक बार चला देंगे ताकि चिपके नहीं। फिर से इसे दस मिनट के लिए हम ढक देंगे। दस मिनट बाद हमारे टमाटर गल चुके हैं। देखिए टमाटर अच्छे से गल गया है। अब इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद इसे हम पीसेंगे। मसाला हमारा ठंडा हो गया है। अब एक मिक्सी के जार में इसे हम डालकर पीस लेंगे। सारे मसाले इसमें डालकर पीसेंगे, कुछ भी नहीं हटाएँगे। एकदम महीन पीसना है इसे। ये देखिए बिल्कुल चिकनी ग्रेवी तैयार करनी है। अब एक कढ़ाई में लेंगे देसी घी। देसी घी में ही इसे फ्राई करेंगे और घी गर्म होने के बाद सारी की सारी ग्रेवी इसमें डाल देंगे।
अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। दो बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे ये जायफल। जायफल को छोटे वाले कद्दूकस से कद्दूकस करेंगे। आधा जायफल इसमें कद्दूकस कर देंगे। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। मिक्स करने के बाद इसे हम ढककर पकाएँगे। पकते समय ये ग्रेवी बहुत छींटे मारती है, इसलिए इसे ढककर पकाएँगे। कश्मीरी लाल मिर्च के साथ आप धनिया और हल्दी पाउडर भी डाल सकती है। अगर नहीं डालना है तो जब सब्ज़ी बनाए तब डाल दें। दस मिनट के बाद एक बार इसे और चला देंगे हम। बीच बीच में इसी तरह चलाते हुए ग्रेवी को पकाएँगे। फिर से इसे हम ढक देंगे दस मिनट के लिए। दस मिनट बाद ये ग्रेवी ने अच्छे से तेल छोड़ दिया है, ग्रेवी हमारी पक चुकी है। इसे ठंडा करके हम फ्रिज में रख देंगे और जब भी सब्ज़ी बनानी हो, इसी ग्रेवी से आप कोई भी सब्ज़ी बना सकती हैं। बस आपको डायरेक्ट कढ़ाई में ये ग्रेवी डालनी है और सब्ज़ी तैयार करनी है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.